Previous lectures में बच्चे हम लोगों ने Bioenergetics के फर्स्ट पार्ट को डिस्कस किया था, जिसमें हम लोगों ने ऑर्गेनिक फूड जो है वो प्रिपेयर की थी by the reaction of photosynthesis. आज के लेक्चर में हमने देखना है कि उस ऑर्गेनिक फूड को हम कैसे ब्रेक कर सकते हैं और कैसे एनर्जी जो है वो हासिल कर सकते हैं। First of all, what is respiration? Respiration basically एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो कम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को ब्रेक करते हैं और उनको सिंपलर मॉलिक्यूल के अंदर कन्वर्ट करके जो है वो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। फिर उस एनर्जी को जो है वो सेल्स यूटिलाइज करते हैं अपनी एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं रिस्पायरेशन। रिस्पायरेशन को बेसिकली हम दो लेवल पे स्टडी करते हैं। मींस रिस्पायरेशन की हमारे पास दो टाइप्स होती हैं, एक हमारे पास होती है एक्सटर्नल रिस्पायरेशन और दूसरी हमारे पास होती है cellular respiration. First of all अब we will discuss about external respiration. External respiration के बारे में आप लोगों ने चैप्टर 13 के अंदर गैशियस एक्सचेंज के अंदर डिस्कस किया था कि एक्सटर्नल रिस्पायरेशन को हम वेंटिलेशन भी कहते हैं, हम इसको सिंपली ब्रीथिंग का नेम भी दे सकते हैं। इस रिस्पायरेशन के अंदर बेसिकली क्या होता है कि जो रिस्पायरेटरी गैसेस होती हैं वो एक्सचेंज होती हैं। और रिस्पायरेटरी गैसेस कौन-कौन सी हैं? एक तो हमारे पास है कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरी है हमारे पास ऑक्सीजन। ये दोनों जो है वो एक्सचेंज करती हैं between the organism and its environment. Means environment और लिविंग थिंग्स के दरमियान जो गैसेस का तबादला होता है उसको हम क्या बोलते हैं? External respiration. सेकेंड हमारे पास है सेलुलर रिस्पायरेशन। सेलुलर रिस्पायरेशन को जो है वो हम इंटरनल रिस्पायरेशन का नेम भी दे सकते हैं। सेलुलर रिस्पायरेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें जो है वो एनर्जी बनाई जाती है। और एनर्जी कैसे बनाई जाती है कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं उनके अंदर सी एच बॉन्ड होता है, उस सी एच बॉन्ड को ब्रेक किया जाता है और ब्रेक करके जो है वो एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है in the form of ATP. और फिर उस एटीपी को जो सेल्स होते हैं वो अपनी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए यूज़ करते हैं। तो इस रिस्पायरेशन को हम सेलुलर या इंटरनल रिस्पायरेशन कहते हैं। उसके बाद बच्चे हमारे पास जो प्रोसेस है वो है ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस के जो है ये हमारे पास दो वर्ड से मिलके बना है, एक है ग्लाइको और दूसरा हमारे पास lysis. Glyco mean glucose and lysis mean breakdown. ये हमारे पास ऐसा प्रोसेस होता है जिसको हम कॉमन फ्यूल का नेम देते हैं। मतलब जो हमारे पास सेल्स होते हैं उनके अंदर जो सबसे ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है वो ग्लूकोज से की जाती है और ग्लूकोज मॉलिक्यूल को तोड़ा जाता है और उससे एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है by the process of cellular respiration. ठीक है, ग्लाइकोलाइसिस का हमारे पास मतलब क्या होता है? Mean splitting of sugar. Lysis के लिए हम वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं स्प्लिटिंग का भी और ब्रेक डाउन का भी, और ग्लाइको का मतलब है ग्लूकोज। इसके अंदर क्या होता है कि जो शुगर के मॉलिक्यूल्स होते हैं, मीन जो ग्लूकोज होती है उसको ब्रेक किया जाता है और ब्रेक करके जो है वो दो पायरुविक एसिड मॉलिक्यूल जो है वो प्रोड्यूस की जा किए जाते हैं और उससे जो है वो डिफरेंट तरीके से एनर्जी हासिल की जा सकती है। उसके बाद देखिए कि बेटा जी जो हमारे पास ग्लूकोज होता है वो मेटाबोलाइज करता है। मेटाबोलाइज किसके नतीजे में करेगा? जब ऑक्सीजन अवेलेबल होगी। मतलब जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो है वो पायरुविक एसिड के अंदर जो है वो चेंज होता है और इसके लिए जो है वो ऑक्सीजन का अवेलेबल होना जो है वो ज़रूरी होता है। मतलब जब इसने माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एंटर होना होता है तो एंटर होने से पहले क्या होता है, जो ऑक्सीजन अवेलेबल होती है उस ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी की बेस पर जो ग्लूकोज होती हैं वो मेटाबोलाइज होते हैं, ठीक है। और ये जो हमारे पास प्रोसेस होता है वो साइटोप्लाज्म मीन साइटोसोल के अंदर हो रहा होता है। आप लोगों को याद होगा कि जब आप लोगों ने साइटोप्लाज्म को स्टडी किया था तो उसका उसका इम्पोर्टेंट फंक्शन आपने देखा था ग्लाइकोलाइसिस। मतलब साइटोप्लाज्म के अंदर जो है वो ग्लूकोज के मॉलिक्यूल टूटते हैं और उससे क्या होती है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है। इसके यहाँ बच्चे आप इक्वेशन को देख सकते हैं कि ये हमारे पास एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है। ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या होता है, C six H twelve O six. इस मॉलिक्यूल को जो है वो तोड़ा जाता है और उससे क्या किया जाता है, दो पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल जो है वो बनाए जाते हैं और साथ जो है वो एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारे पास कार्बन सिक्स है और यहाँ आप देख सकते हैं कार्बन थ्री है, ठीक है। ये हमारे पास थ्री कार्बन वाला मॉलिक्यूल है और ये जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है ये दो हिस्सों में जो है वो टूटता है जो कि पायरुविक एसिड बनाता है, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है कि जो N A D, N A D हमारे पास क्या होता है, ये कोएंजाइम होता है। ये जब ग्लूकोज का मॉलिक्यूल टूटता है तो ये एन ए डी ए जो होता है वो N A D H two में जो है वो कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये आपने क्वेश्चन देखनी है कि जब ग्लूकोज मॉलिक्यूल टूटता है तो उससे हमारे पास दो पायरुविक एसिड प्रोड्यूस होते हैं और साथ जो है वो एनर्जी प्रोड्यूस होती है। उसके बाद हमारे पास है ग्लूकोज ब्रेकडाउन। अब देखिए कि जब हमारे पास ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो है वो ब्रेक करता है और ब्रेक करके जो है वो पायरुविक एसिड बनाता है। अब फर्दर जो हमारे पास पायरुविक एसिड होता है वो प्रोसीड करता है बाय डिफरेंट थ्री वेज। एक हमारे पास होती है अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, मतलब जब ग्लूकोज टूटेगा और टूट के पायरुविक एसिड में चेंज होगा और पायरुविक एसिड फर्दर जो है वो केमिकल रिएक्शन करेगा, किसके थ्रू करेगा, एक तो हमारे पास होगी अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, देन हमारे पास होगी लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन और लास्ट पे हमारे पास होगी एरोबिक Respiration। ये डिफरेंट थ्री वेज है जिसके अंदर जो है वो पायरुविक एसिड जो होता है वो फर्दर जो है वो प्रोसीड कर सकता है।
यहाँ आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास first two reaction first two reaction जो हमने बात की अल्कोहलिक फर्मेंटेशन और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन, ये होते हैं in the absence of oxygen. मतलब जब ऑक्सीजन की मौजूदगी नहीं होती तो तब क्या होता है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एनारोबिक Respiration बोलते हैं, ठीक है। और जो थर्ड स्टेप है जिसके अंदर हमने बात की है एरोबिक Respiration के अंदर, इसके अंदर क्या होता है कि जो रिएक्शन होते हैं, मतलब जो पायरुविक एसिड होता है वो प्रोसीड होता है in the presence of oxygen, तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं एरोबिक Respiration। फर्दर हमारे पास है टाइप्स ऑफ सेलुलर Respiration। अभी हम लोगों ने जो इंटरनल Respiration को डिस्कस किया कि जो इंटरनल Respiration है इसके अंदर क्या होता है कि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को तोड़ा जाता है, और वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल कौन सा था, ग्लूकोज, और ग्लूकोज से क्या बनाया जाता है, पायरुविक एसिड बनाया जाता है। तो इसकी हमारे पास दो टाइप्स हैं, एक हमारे पास है एनारोबिक Respiration और सेकेंड है हमारे पास aerobic Respiration। First of all I will discuss about anaerobic Respiration। Anaerobic Respiration के अंदर क्या होता है कि एनर्जी जो है वो हासिल की जाती है। एनर्जी कैसे हासिल की जाती है, from organic compounds. Mean organic compound जो ग्लूकोज है उसको तोड़ा जाता है और उसे एनर्जी हासिल की जाती है। तो ये जो प्रोसेस होता है वो फ्री ऑक्सीजन की एब्सेंस में होता है, मतलब ये ऑक्सीजन की गैर मौजूदगी में जो है वो रिएक्शन होता है। इसी वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, एनारोबिक Respiration। इसके अंदर क्या होता है कि जो ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेट होते हैं, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, ग्लूकोज होते हैं, वो कम्प्लीटली जो है वो ऑक्सीडाइज नहीं होते, ठीक है। इसमें से थोड़ी बहुत जो है वो एनर्जी जो है वो रिलीज होती है। उसके बाद फर्दर एनारोबिक Respiration की हमारे पास टाइप हैं, वो कौन कौन सी टाइप है, वो हमारे पास है सबसे पहले अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, देन हमारे पास है लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। अगर फर्मेंटेशन का वर्ड जो है हमारे पास आ जाता है तो आप लोगों के माइंड में ये होना चाहिए कि यहाँ जो हमारे पास रिएक्शंस होते हैं वो एनारोबिक Respiration होती है, मतलब जो हमारे पास रिएक्शंस होंगे वो ऑक्सीजन की एब्सेंस में जो है वो परफॉर्म किए जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख सकते हैं अल्कोहलिक फर्मेंटेशन। अल्कोहलिक फर्मेंटेशन के अंदर क्या होता है कि जो हमारे पास ग्लूकोज मॉलिक्यूल के तोड़ने की वजह से पायरुविक एसिड बना था, वो पायरुविक एसिड जो है वो टूटता है और टूट के अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर चेंज होता है। तो इस फर्मेंटेशन को हम कहते हैं अल्कोहलिक फर्मेंटेशन। सिंपली हम ये कह सकते हैं कि पायरुविक एसिड से जब इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है तो उसको हम अल्कोहलिक फर्मेंटेशन कहते हैं। ये जो बच्चे हमारे पास प्रोसेस होता है ये प्रिमिटिव सेल्स के अंदर हो रहा होता है, और प्रिमिटिव सेल्स किसे कहते हैं, जो कि ओल्ड हो चुके होते हैं, पुराने सेल्स के अंदर ये जो है ये, अ, जो फंक्शन होते हैं वो परफॉर्म होते हैं। और कुछ यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं जैसे यीस्ट है, इनके अंदर अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होती है, मीन्स पायरुविक एसिड टूट के अल्कोहल के अंदर जो है वो चेंज हो जाता है।
यहाँ बच्चे आप इक्वेशन देख सकते हैं कि हमारे पास इक्वेशन दी गई है कि ये जो हमारे पास pyruvic acid three carbon compound था, ये चेंज हो गया है किसके अंदर, इथाइल अल्कोहल के अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर, ठीक है। ये इथाइल अल्कोहल बनती है जिसकी वजह से इसको हम अल्कोहलिक फर्मेंटेशन कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि जो N A D H two जो है ये बना था, कब बना था, जब ग्लूकोज मॉलिक्यूल टूट के पायरुविक एसिड के अंदर कन्वर्ट हुआ था, तो ये दोबारा से क्या होता है, एन ए डी के अंदर जो है वो कन्वर्ट हो जाता है और इसकी कन्वर्जन से हमारे पास क्या बनती है, इथाइल अल्कोहल बनती है। उसके बाद इसकी हमारे पास सेकेंड टाइप है lactic acid fermentation. Lactic acid fermentation के अंदर क्या होता है कि जो पायरुविक एसिड मॉलिक्यूल है वो कन्वर्ट हो जाता है लैक्टिक एसिड के अंदर। लैक्टिक एसिड के लिए हम वर्ड लैक्टेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अगर लैक्टेट आ जाए या लैक्टिक एसिड आ जाए तो एक ही बात है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है कि ऑक्सीजन की एब्सेंस में जो पायरुविक एसिड होता है वो लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट होता है, जिस फर्मेंटेशन को हम लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन कहते हैं। यहाँ बच्चे इसका आप देख सकते हैं जो है केमिकल जो है इक्वेशन देख सकते हैं कि जो हमारे पास पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल ग्लूकोज से बने थे, ठीक है, जब वो लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं तो उसके अंदर हमारे पास क्या होता है कि लैक्टिक एसिड मतलब लैक्टेट बनता है और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन हम इसको कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर भी क्या हो रहा है, हमारे पास N A D H two जो है वो एन ए डी के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, मतलब एन ए डी एच जो है, एच जो है वो अपना इलेक्ट्रॉन जो है वो डोनेट कर रहा है, ठीक है, किसको, पायरुविक एसिड को, जिसके नतीजे में वो लैक्टिक एसिड के अंदर जो है वो कन्वर्ट हो रहा है। अब जो लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होती है ये कहाँ हो रही होती है, तो लैक्टिक एसिड जो है वो ह्यूमंस के मसल सेल्स के अंदर हो रही होती है और इसके अलावा जो एनिमल्स होते हैं इनके अंदर भी होती है। और ये कब होती है, जब इनको फिजिकल एक्टिविटी जो है वो हार्ड परफॉर्म करनी पड़ती है, मतलब जब ह्यूमंस को जो है वो बहुत वजनी काम करना पड़ता है या बहुत एक्टिविटी परफॉर्म करनी पड़ती है तो उनके मसल सेल्स के अंदर क्या होती है, लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होती है। मतलब जो नॉर्मल प्रोसेस हो रहे होते हैं एरोबिक Respiration, उससे जो एटीपी होती है अगर वो एटीपी कम पड़ जाए तो उस एटीपी को पूरा करने के लिए जो लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होती है वो मसल सेल्स के अंदर स्टार्ट हो जाती है ताकि एटीपी की कमी को पूरा किया जा सके। अब यहाँ बच्चे आप देख सकते हैं कि जो ऑक्सीजन है इसको जो है वो ट्रांसपोर्ट जो है वो नहीं किया जा सकता इजीली, जिसकी वजह से लैक्टिक एसिड का जो है काम होता है। और इसके अलावा जो हमारे पास अल्कोहलिक और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होती है, इससे जो हमारे पास एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो ओनली टू परसेंट होती है, मतलब हंड्रेड परसेंट में से टू परसेंट जो है एनर्जी रिलीज होती है किस प्रोसेस से, अल्कोहलिक और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन से। क्लियर। यहाँ बच्चे आप देख सकते हैं इस डायग्राम के अंदर आपको बताया गया है कि जब हमारे पास विदाउट ऑक्सीजन होगी तो हमारे पास एनारोबिक Respiration होगी और इससे हमारे पास दो इसकी टाइप होती हैं। एक के अंदर जो है वो पायरुविक एसिड से लैक्टेट बनता है जिसको हम लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन कहते हैं, और एक दूसरा हमारे पास प्रोसेस होता है जिसमें पायरुविक एसिड से क्या बनता है, एथेनॉल बनती है, ठीक है, मतलब हमारे पास इथाइल अल्कोहल बनती है ठीक है, और उसको हम अल्कोहलिक फर्मेंटेशन कहते हैं। उसके बाद हमारे पास है एरोबिक Respiration, जो कि रिएक्शन होते हैं ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि हमारे पास एसिटाइल कोएंजाइम बनता है और एसिटाइल कोएंजाइम से फर्दर क्रेब्स साइकिल चलता है। ये नेक्स्ट आप लोग टॉपिक में डिस्कस करेंगे, उसमें आपको समझ आ जाएगी कि क्रेब्स साइकिल क्या होता है। लास्ट पे बच्चे हमारे पास इसकी टाइप सेलुलर Respiration की सेकंड टाइप है जो कि हमारे पास है एरोबिक Respiration, ठीक है। एरोबिक Respiration के अंदर क्या होता है कि हमारे पास जो एनर्जी हासिल की जाती है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड से हासिल की जाती है और ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को कैसे तोड़ा जाता है, in the presence of free oxygen. मतलब इसके अंदर जो है वो ऑक्सीजन का होना ज़रूरी है ताकि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को तोड़ा जाए और तोड़ के उसे जो है वो एनर्जी रिलीज़ की जा सके, ठीक है। इसके अंदर जो हमारे पास ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट होते हैं जैसे ग्लूकोज वगैरह है, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह है, उनको कम्प्लीटली ऑक्सीडाइज किया जाता है और कम्प्लीटली ऑक्सीडाइज करके जो है वो एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है, ठीक है। एनारोबिक Respiration के अंदर आपने देखा कि टू परसेंट एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस होती है, लेकिन जो एरोबिक Respiration होती है उसके अंदर जो है वो हंड्रेड परसेंट जो है वो एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस होती है। इसी वजह से हम इसको क्या कहते हैं, ये कम्प्लीटली ऑक्सीडाइज होता है और ऑक्सीडाइज होकर ये सेल के अंदर जो है वो एनर्जी प्रोड्यूस करता है ताकि ईजिली जो फंक्शन जो है वो परफॉर्म किए जा सके।